हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आइए हम अपनी एक्सरसाइज को कंटिन्यू करते हैं। Exercise 5.3 question number first fourth part. हमें एपी गिवन है बच्चा अप टू 11 टर्म्स, हमने इसका सम फाइंड आउट करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपना फॉर्मूला लिखेंगे। फॉर्मूला क्या होता है? S of N N is equal to N divided by में two, two A plus N minus one into में डी। ये हमारे पास क्या बच्चा, सम ऑफ एन टर्म्स निकालने का फॉर्मूला। अब हम अपने क्वेश्चन पर देखते हैं, हमें ए की वैल्यू क्या गिवन है बच्चा। हम ए को किसे डिनोट करते हैं, फर्स्ट टर्म को किसे डिनोट करते हैं, ए से। ए की वैल्यू क्या गिवन है, वन बाय में फिफ्टीन। तो ए की वैल्यू आ जाएगा वन डिवाइडेड बाय में फिफ्टीन। ठीक है, ये हमारे पास क्या हो जाएगी, ए की वैल्यू। अब हमें क्या चाहिए, D, that means common difference. Common difference कैसे निकालते हैं बच्चा, सेकंड टर्म में से हम फर्स्ट टर्म को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, कॉमन डिफरेंस। सेकंड टर्म क्या बच्चा यहाँ पे, वन डिवाइडेड बाय में ट्वेल्व, वन डिवाइडेड बाय में ट्वेल्व माइनस फर्स्ट टर्म क्या है, वन डिवाइडेड बाय में फिफ्टीन, वन डिवाइडेड बाय में फिफ्टीन। अब हम बच्चा क्या ले लेंगे इसका, ट्वेल्व और फिफ्टीन का एलसीएम क्या होता है बच्चा, सिक्सटी। यहाँ पे हो जाएगा बच्चा सिक्सटी। अब ट्वेल्व की टेबल में सिक्सटी कितने पे आता है, फाइव पे आता है। तो यहाँ पे फिर फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, फाइव माइनस फिफ्टीन की टेबल में सिक्सटी कितने पे आता है, फोर पे। अब फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो four, five minus one, five minus four one divided by में सिक्सटी। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा बच्चा, कॉमन डिफरेंस। ए की वैल्यू हमें पता है वन डिवाइडेड बाय में फिफ्टीन, कॉमन डिफरेंस हमने निकाल लिया। नंबर ऑफ एन टर्म्स हमारे पास एन की वैल्यू क्या गिवन है बच्चों क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इलेवन। एन की वैल्यू हमारे पास क्या गिवन है, इलेवन। हम अपने फॉर्मूले के अंदर पुट कर देंगे और आसानी से अपना क्वेश्चन निकाल लेंगे। आइए देखते हैं यहाँ पे क्या है, एस कितने टर्म्स का सम निकालना है, इलेवन। तो यहाँ पे एन की value eleven is equal to N, N क्या है, इलेवन डिवाइडेड बाय में टू, टू इंटू में ए, ए की वैल्यू क्या है, वन डिवाइडेड बाय में fifteen plus N eleven minus one into में डी, डी की वैल्यू क्या है, वन डिवाइडेड बाय में सिक्सटी। ठीक है, अब इसको सॉल्व करेंगे, इलेवन डिवाइडेड बाय में टू, टू डिवाइडेड बाय में fifteen, eleven minus one ten, तो टेन डिवाइडेड बाय में सिक्सटी। ठीक है, अब फिफ्टी, फिफ्टीन और सिक्सटी का एलसीएम क्या होता है बच्चा? सिक्सटी। इलेवन डिवाइडेड बाय में टू, एलसीएम आ जाएगा सिक्सटी। फिफ्टीन फोर ज़ा क्या होता है बच्चा? सिक्सटी। फिर फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा? एट। प्लस सिक्सटी के टेबल पे बच्चा सिक्सटी किस पे आता है? वन पे। फिर वन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन। ठीक है, यहाँ पे इलेवन डिवाइडेड बाय में टू इंटू में डिवाइडेड बाय में sixty, ten plus eight eighteen, eighteen. ठीक है, अब इसको कैंसिल करेंगे बच्चा, टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन। तो आंसर क्या आ जाएगा बच्चा? अब इलेवन इंटू में थ्री आ जाएगा, इलेवन इंटू में थ्री डिवाइडेड बाय में ट्वेंटी। इलेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी थ्री डिवाइडेड बाय में ट्वेंटी। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा बच्चा? Sum of eleven terms of AP. ठीक है, अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.